नमस्कार बच्चों, मेरा नाम प्रदीप सिंग भाटिया है और आज मैं आपको अर्थशास का ग्यारवी कक्षा का पांचवा अध्याय भारत में पूंजी निर्मान, मानव पूंजी निर्मान के बारे में बताऊंगा मानव पूंजी किसी भी देश की प्रमुक आधार शीला होती है मानव आप समझते हैं और पूंजी, पूंजी का मतलब क्या होता है पूंजी मतलब जो उत्पादन प्रक्रिया में सहायक हो मानव पूंजी प्रतेग देश की एक मुख्य आधार शीला होती है हम यह जानते हैं कि किसी शिक्षित व्यक्ति की कारे कुशल अशिक्षित व्यक्ति से अधिक होती है कोई भी शिक्षित व्यक्ति अधिक कारे कुशल होता है उसकी उत्पादन शमता अधिक होती है जबकि एक अशिक्षित व्यक्ति की कारे कुशलता कम होती है और यही कारण है कि शिक्षित व्यक्ति द्वारा आये का अधिक स्रजन किया जाता है शिक्षा पाने का प्रियास लगबग समाज के प्रतेग व्यक्ति द्वारा किया जाता है शिक्षा लोगों को सामाजिक स्थिती का ग्यान देती है गौरव प्रदान करती है यह किसी भी व्यक्ति को अपने जीवन में बहतर विकल्पों का चैन करने में भी मदद करती है समाज में क्या सही है क्या गलत है यह सब ग्यान शिक्षित विक्ति के पास अधिक होता है शिक्षित श्रम प्रद्योगी की अर्थात तक्नीक को अपनाने में भी सहायक होता है प्रतेग देश शिक्षा के अवसरों के विस्तार के लिए बहुत अधिक बल देता है प्रतेग देश चाता है कि उसके यहां शिक्षित व्यक्तियों की दर सबसे अधिक हो एक देश भौतिक संसाधनों को भौतिक पूंजी में परिवर्तित करता है जैसे भूमी पर कारखाना बनाना इसके अंतरगत भूमी एक संसाधन है उस पर जो कारखाना बनाया गया वै भौतिक पूंजी है इसी प्रकार से एक छात्र को मानव संसाधनों में परिवर्तित किया जाता है मानव संसाधन मानव संसाधन के अंतरगत अध्यापक्त डॉक्टर वकील इत्यादी आते हैं अब मैं आपको मानव पूंजी और मानव पूंजी निर्मान की अवधारना बताता हूँ मानव पूंजी क्या है और मानव पूंजी निर्मान क्या है मानव पूंजी एक देश में एक निशित समय बिंदू पर कुशलता, शमता, शिक्षा और ग्यान के स्टॉक अर्थात भंडार को बताती है सीधी साधी भाषा में हम बोलें, तो यदि एक मनुष्य को कई खेतरों का ग्यान है, वह शिक्षित है, उसकी ख्षमता अधिक है, तो वह मानव पूंजी कहलाता है इसके अंतरगत, उन सभी परकार के कुशल व्यक्तियों का उप्योग होता है, जो उत्पादन क्रियाओं से जुड़े हुए होते हैं इसी परकार मानव पूंजी निर्मान, हमने पहले क्या पड़ा, मानव पूंजी, मानव पूंजी निर्मान, एक समय अफधी में, मानविय पूंजी के स्टॉक में वृद्धी की प्रक्रिया है मानव पूंजी के स्टॉक में वृद्धी की प्रक्रिया का मतलब कि मान लिजे हमारे देश में शिक्षित व्यक्ती सत्तर प्रतिशत है उन सत्तर प्रतिशत व्यक्तियों में और अधिक ज्यान देना यहां जो तीस प्रतिशत अशिक्षित व्यक्ति हैं उन्हें भी शिक्षित बनाना यही मानव पूंजी निर्मान कहलाता है अर्थात मानव पूंजी एक स्टॉक है और जब मानव पूंजी में व्रिद्धी होती है तो उसे मानव पूंजी निर्मान कहते है मानव पूंजी में वृद्धी होती है। सत्तर प्रतिशत हमारे यहां शिक्षित हैं। भविश्य में यहां आंकड़ा बढ़ेगा। सत्तर से 75, 80, 85, 90 प्रतिशत। यही मानव पूंजी निर्मान कहलाता है। अच्छी मानव पूंजी जैसे डॉक्टर, इंजीनियर, अध्यापक आदी अन्य मानव पूंजी का उत्पादन या निर्मान करते हैं। डॉक्टर कहीं न कहीं अन्य व्यक्तियों को ग्यान देता है। इंजीनियर अध्यापक अन्य वेक्तियों को अन्य मानव को ग्यान देते हैं जिस से मानव पूंजी का निर्मान होता है। कुशलता पूरवक प्रियोग करती है भौतिक पूंजी हमने अब तक क्या पढ़ा मानव पूंजी मैंने आपको बताया कि मानव पूंजी भौतिक पूंजी का कार्य कुशलता से प्रियोग करती है अब मैं आपको भौतिक पूंजी और मानव पूँजी में अंतर बताता हूँ भौतिक पूँजी वह पूँजी होती है जिसे हम देख सकते हैं चूँ सकते हैं जैसे मशीन इमारते भौतिक पूँजी प्रमख रूप से उत्पादन प्रक्रियाम में मदद करती हैं बहुतिक पुन्जी को बाजार में खरीदा जा सकता है बेचा जा सकता है इने इनके स्वामियों से अलग भी किया जा सकता है जैसे एक मशीन का विक्रेता मशीन बेचता है इसमें मशीन भौतिक पुन्जी है एक उतपादक ने उस विक्रेता से मशीन खरीदी तो इसका अभी प्राई यह हुआ कि उस मशीन का स्वामी पहले विक्रेता था और अब उतपादक है अर्थात भौतिक पुन्जी को उसके स्वामी से अलग कर दिया गया उत्पादक उस मशीन को खरीद भी लेता है अब उस मशीन का स्वामी वह उत्पादक हो जाता है जबकि मानव पूंजी को उसके स्वामी से अलग करना असंभव है मानव पूंजी के अंतरगत एक व्यक्ति को जो ग्यान है उस ग्यान को उस व्यक्ति से अलग करना असंभव है एक व्यक्ति की जो कारेक्षमता है उस व्यक्ति की कारेक्षमता को उस व्यक्ति से अलग करना असंभव है मानव पूंजी एक व्यक्ति का कौशल उसका ग्यान होता है और हम जानते हैं कौशल हो ग्यान हो उत्पादन ख्रमता हो हम उस व्यक्ति से अलग किसी हालत में नहीं कर सकते बहुत एक वस्तु के उत्पादन की कुशलता को मानव पूंजी के द्वारा ही बढ़ाया जा सकता है अर्थात एक विक्ती जितना ग्यानी होगा उसे किसी मशीन के बारे में जितना ग्यान होगा जितना अधिक ज्ञान होगा वह उस मशीन का पून एवं कुशलतम प्रियोग कर पाएगा भौतिक पूनजी को एक स्थान से दूसरे स्थान में स्थानांतरित किया जा सकता है एक क्षेतर से दूसरे क्षेतर में लाया ले जाया जा सकता है जबकि मानव पूंजी पूर्ण रूप से गतिशील नहीं होती है परन्तु पूर्ण रूप से नहीं होती मानव पूंजी के अंतरगत व्यक्ति से उस श्रम से पूछा जाता है कि आप यह काम करने के लिए तैयार है आप यहां जाने के लिए तैयार हैं परन्तु बहुत एक पूंजी अर्थात मशीन को हम अपनी मर्जी से कहीं भी ला सकते हैं ले जा सकते हैं मानव पूंजी के बहुत सुरोत होते हैं मानव पूंजी के सुरोत अर्थात एक देश को मानव पूंजी बनाने के लिए कई क्षेतरों में व्यक करना पड़ता है जिसमें प्रमुक्षेतर शिक्षा है अर्थात ग्यान दूसरा स्वास्थ हम जानते हैं कि कोई भी कमजोर व्यक्ति या बिमार व्यक्ति उत्पादन क्षेतर में अपना योगदान उतना अधिक नहीं दे सकता तीसरा फर्ब द्वारा अपने करमचारियों के कारे स्थल पर प्रशिक्षन करने में व्याएं चौथा प्रवास पर व्याएं प्रवास का अर्थात प्रवास मतलब जब श्रम एक स्थान से दूसरे स्थान एक राज्य से दूसरे राज्य एक देश से दूसरे देश जाता है तथा पाँचवा सुरोत होता है सूचना इन शित्रों पर सरकार द्वारा बहुत अधिक व्य किया जाता है अब सबसे पहले हम शिक्षा पर व्य देखते हैं शिक्षा पर वे पूंजी निर्मान का एक महत्पून स्रोत होता है इससे प्रतेक मानव की तक्नीकी कुशलता का स्रजन होता है मानव को कई शेतरों का ज्यान होता है मानव शक्ती बनती है आप इसे एक उधारन के द्वारा समझे प्रतेक परिवार में माता पिता अपने बच कख्चों को शिक्षा प्रदान करवाते हैं अर्थात उनकी शिक्षा पर वेय करते हैं यह एक प्रकार का निवेश है जो दीर्गकालीन लाब के लिए किया जाता है अर्थात पहली कख्षा से दूसरी तीसरी लगातार कख्षाओं में परिवार द्वारा माता पिता द्वारा वे किया जाता है और उस बच्चे के ग्यान में वृद्धी होती है देहे बच्चा बड़ा होकर शिक्षित हो जाता है और मानविय पूझी निर्मान का एक अंश बन जाता है वे कही न कहीं किसी न किसी खितर में नोकरी करेगा उत्पादन में उसका योगदान होगा उत्पादन की कुशलता बड़ेगी उत्पादन बड़ेगा इसी प्रकार सरकार द्वारा मानविय पूझी निर्मान के लिए स्वास्थ पर भी वे किया जाता है मैंने आपको बताया कि एक बिमार व्यक्ती उतना अधिक कारेकुशल नहीं हो सकता जितना की एक स्वस्थ व्यक्ती चिकित्सा सुविधाओं पर सरकार द्वारा बहुत अधिक वे किया जाता है इसका उधारण स्वच्छ भारत अभियान के अंतरगत यह देखा गया कि गंदगी कम हुई जिससे श्रम की कारेकुशलता में विर्द्धी हुई क्योंकि श्रमिक बिमार कम पड़े गंदा पानी यह भी नहीं मिलने लगा इसके लिए टीका करण बिमारी के दौरान ली जाने वाली दवाईयां स्वास्ते शिक्षा को फैलाना आदी आता है स्वच पानी का प्रावधान अच्छा निकास अर्थात पानी कठा ना हो बिमारियां नहीं फैलेंगी जब बिमारी नहीं होगी तो जो एक देश में श्रम है वह भी बिमार नहीं होगा स्वस्त होगा उसकी उत्पादन श्रमता बढ़ेगी यह सब एक अर्थ विरस्ता में स्वास्त के अनुरूप आते हैं स्वास्त प्रत्यक्ष रूप से श्रम पूंजी को बढ़ाता है उत्पादन में व्रिद्धी, उत्पादन श्मता में व्रिद्धी, राष्ट्रियाय में व्रिद्धी, लोगों के रहन सैन के स्तर में व्रिद्धी, लोगों की प्रयोज्याय में बहुत अधिक कई शित्रों में स्वास्त का अच्छा प्रभाव पढ़ता है तीसरा, फर्म अपने करमचारियों के प्रशिक्षन पर भी व्य करती है फर्म नौकरी के समय भी करमचारियों को प्रशिक्षन देती है या नौकरी से पहले भी जब फर्म इस प्रशिक्षन पर व्य करती है तो फर्म को यह उमीद रहती है कि एक निश्चित समय तक तो करमचारी उनके पास काम करेगा प्रशिक्षण देने से श्रम की कारेकुशलता बढ़ती है वहे कम से कम समय में अधिक कारेकुशल हो जाता है अधिक काम कर पाता है अधिक उत्पादन कर पाता है उसे एक मशीन के बारे में पूर्ण ग्यान हो जाता है प्रशिक्षन पर वेख करने से श्रमिक की कारे को शल्ता बढ़ती है वस्तूओं की गुणवत्ता में भी सुधार होता है अगला श्रमिक को प्रशिक्षन देने के लिए फर्म द्वारा जो भी वेख किया जाता है उससे फर्म के लाब में वृद्धी भी होती है क्यों? क्योंकि श्रमिक की उत्पादन शमता बढ़ जाती है प्रतेक श्रमिक को प्रशिक्षन देने में फर्म की लागत आती है फर्म का पैसा खर्च होता है फर्म फिर भी ये पैसा क्यों खर्च करती है? क्योंकि श्रमिक जब प्रशिक्षत हो जाएगा तो वह कम समय में अधिक उत्पादन करने लगेगा अधिक उत्पादन करने से फर्म का स्टॉक अधिक मातरा में बाजार में बिकेगा फर्म को अधिक लाब होगा और फर्म का वहे लाब उसकी लागत से अधिक हो जाता है यही सोच कर प्रतेक फर्म श्रमिक को प्रशिक्षन देना चाहती है उसके प्रशिक्षन पर वेर करती है अगला आता है पलायन पर वेर कई बार लोग अच्छी नौकरी के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान में पलायन करते हैं जैसे गरामिड शेतरों से शहरों में लोग आते हैं वह अधिक आये प्राप्त करने के उदेश्य से गाउं से शहरों की तरफ आते हैं इसी प्रकार एक देश से लोग अधिक आये अरजन करने के उदेश्य से विदेशों में जाते हैं ताकि उन्हें अधिक आय प्राप्त हो उनके जीवन स्तर में सुधार हो उनके रहन सेहन के स्तर में सुधार हो इस प्रकार के पलायन में परिवहन लागत आती हैं यदि एक व्यक्ति दिल्ली में रहता है और वह बेंगलोर जाकर काम करना चाहता है तो वहां उसे वह सुविधाएं भी प्राप्त हो जो उसे दिल्ली में प्राप्त है यही पलायन पर व्य है पलायन पर व्य कई प्रकार से किया जाता है जैसे परिवहन, कानून विवस्ता, संचार, आदी पर सरकार द्वारा व्य किया जाता है ताकि यदि कोई श्रमिक एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाता है तो उसे वहां सभी सुविधाएं प्राप्त हो उस स्थान पर निर्वाह करने के लिए लागत आती है इन सभी लागतों को पलायन पर वे कहते हैं जो की मानव पूंजी निर्मान का ही एक स्रोत है आखरी आता है सूचना पर किया गया वे यह भी मानव पूंजी का एक स्रोत होता है लोगों को विभिन पूंजी बाजारों में प्रचलित वेतन तथा अन्य सुविधाओं की जानकारी होती है जिससे वह नौकरी का चैन कर पाते हैं अर्थात उत्पादक एवं श्रमिक उन दोनों को ही सूचना प्राप्त होनी चाहिए कि कहां नौकरी है कहां एक श्रमिक की उपलब्धता है अन्य बाजारों के विशे में भी जानकारी प्राप्त करने के लिए वे किया जाता है इसके अंतरगत उत्पादक को श्रम बाजार से जानकारी प्राप्त होती है कि श्रमिक की उपलब्धता बाजार में कितनी है एवं श्रमिक को भी जानकारी प्राप्त होती है कि उसकी योग्यता और उसकी उत्पादक ताके अनुरूप उसे कहां कार्य मिल सकता है अब हम अगले भाग में पूंजी निर्मान और आर्थिक संवरिद्धी या आर्थिक विकास का अध्यन करेंगे मानव पूंजी निर्मान और आर्थिक विकास ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू है मानव पूंजी निर्मान के कारण ही अर्थवेस्ता में आर्थिक विकास होता है और आर्थिक विकास के कारण ही मानव पूंजी का निर्मान होता है जैसे मानव पूंजी में वृद्धी होने पर जीवन की गुनवत्ता अच्छी होती है लोगों के रहन सेन के स्तर में सुधार होता है उत्पादक एवं श्रमिक की कुशलता में वृद्धी होती है जिससे आर्थिक विकास होता है इसी प्रकार आर्थिक विकास में वृद्धी होने पर लोगों को रोजगार के अधिक अफसर प्राप्त होते हैं उनकी प्रतिव्यक्ति आय बढ़ती है जिससे की वह शिक्षा और स्वास्त पर अधिक निवेश करते हैं वेय करते हैं और शिक्षा एवं स्वास्त में अधिक निवेश होने के कारण मानव पूंजी में व्रिद्धी होती है हमने यह देखा कि मानव पूंजी के कारण आर्थिक विकास होता है और आर्थिक विकास के कारण मानव पूंजी का निर्मान होता है आर्थिक विकास का अर्थ है देश की वास्तविक राष्ट्याय में वृद्धी और हमें पता है कि राष्ट्याय में वृद्धी का अभी प्राय है अधिक से अधिक अंतिम वस्तूओं और सेवाओं का उत्पादन एक देश में अधिक अन्तिम वस्तूं और सेवाओं का उत्पादन होगा तो राष्ट्याय में भी वृद्धी होगी हम यहे भी जानते हैं कि एक शिक्षित व्यक्ति का श्रम कौशल एक अशिक्षित की अपेक्षा अधिक होता है एक स्वस्ति व्यक्ति अधिक समय तक श्रम की पूर्ती कर सकता है क्योंकि वह अधिक समय तक कारकर पाएगा स्वास्थे भी आर्थिक विकास का ही एक महत्पून कारक है मानव पूंजी की वृद्धी के कारण ही आर्थिक विकास होता है भारत में आर्थिक विकास में मानव पुन्जी को महत्व दिया जाता है आर्थिक विकास में मानव पुन्जी का क्या महत्व है यह भारत ने बहुत समय पहले ही समझ लिया था क्यों क्योंकि भारत में जनसंख्या अधिक है और जनसंख्या अधिक होने के कारण अधिक मानव पून्जी की संभावना होती है हाँ यह जरूर है कि शेक्षिक दर अभी भी कम है परन्तु समय अनुसार इस शेक्षिक दर में लगातार वृद्धी होगी और मानव पूंजी का निर्मान होगा मानव पूंजी के बाद अब बस मानव पूंजी का निर्मान जरूरी है जिससे उत्पादन उत्पादकतार राष्ट्रियाए बड़े 1950 में वास्तिक प्रतिव्यक्तियाए 7500-7500 रुपई के करीब थी जबकि 2017 में यह प्रतिव्यक्तियाए 77000 रुपई हो गई अर्थात प्रतिव्यक्तियाए में लगातार वृद्धी हुई है इसी प्रकार शिशु मृत्यु दर 1950 में बहुत अधिक जोकी वर्तमान समय में बहुत ही कम है क्योंकि स्वास्त पर अधिक व्य हुआ अधिक व्य होने के कारण शिशु मृत्यु दर में बहुत ज्यादा कमी आई शिक्षा पर भी वे होने के कारण साक्षर्ता दर प्रती वर्ष बढ़ती ही जा रही है कुछ वर्षों बाद आप देखिएगा भारत, अमेरिका और चीन के बाद दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थवेस्था के रूप में उभर कर आएगा और जल्द ही भारत पाँच ट्रिलियन अर्थवेस्था बनेगा ऐसा तभी संभव है जब भारत में मजबूत शिक्षा प्रनाली हो नई नई तकनीकों का विकास हो मानव पूंजी का निर्मान हो अब हम अगले भाग में भारत में मानव पूंजी निर्मान की स्थिती का अध्यन करेंगे मानव पूंजी की समस्याओं का अध्यन करेंगे भारत में शिक्षा का शेत्र उसकी उपलब्दियां उसकी कमियां इन सब का अध्यन करेंगे आशा करता हूँ आद की कक्षा में आपको मानव पूंजी के बारे में पून ग्यान मिला होगा नमस्कार झाला होगा करें आपको में पूंजी करेंगे भूंजी का विए तरूर मानव पूंजी करेंगे